भक्ति उप्रतम अश्नामी प्रियतात मना इसलिए है अर्जुन जो भक्त मेरा सरद्धा के साथ प्रेम के साथ प्रेम मैं भक्त कोई पत्ता आरपन करता है तुलसी का पत्ता हो या सबजी हो पत्ते ही हैं पुष्प पत्त्रम पुष्प जलम तोयम जल फल जो स्रद्धा से जो प्रेम से यो में भक्तिया भक्तिया मीज़ भक्ति भाव से शुद्ध भावना से प्रेम भरी भावना से के प्रभू स्विकारो मुझ गरीब का ये भूग स्विकारो तद हम भक्ति उप्रतम उसकी भक्ति को देख कर गे, उसके प्रेम को देख कर गे मैं काता हूँ, मैं काता हूँ खाया है, विदुर का साग ही तो खाया, पत्ती ही तो खाये बिलनी के पास क्या था जंगल में, बेर थे, वो भी चाक-चाक के लाती तो उसकी प्रेम था, भावना थी शुद्ध कि मेरे प्रभु को मीठे बेर लेकर चलूं, और रोज लाती थे तोड़के, कि कभी तो आएंगे, आज नहीं आए तो कोई बाद नहीं, कल आएंगे फिर दूसरे दिन भी लाती थी, नहीं चक के लाती थी, कि ये बेर मीठा है, इस जाड के बेर मीठे है, मुझे लगता नहीं कि प्रतेग बेर को मुझे चकती होगी, जाड के एक बेर को चाक लो तो पता चल जाता है हम कभी अंगूर खरीते हैं, तो पूरे अंगूरों को थोड़ी चाक चाक के देखते हैं, एक को खा के देख लेते हैं, तो पता चल जाता है कि मीठा है, तो भाज दे दे, दो पॉंट दे दे तो बील नी भी जगे जगे ज़ार थे, बन में ज़ा रहती थी, तो जिस ज़ारी के बेर मीठे थे, उनको तो उड़के लाती थी, ये मत समझो, पृते एक बेर को इतनी पगला कोई नहीं होता है, कि पृते एक बेर को आदा खायगा रहाता बगवान के लिए, बिलकुल अ ये बेर मीठे है, उनको तोड़के सजा के लाती थी भवान को अरपड करने, भवान ने खाये, भवान तो प्रेम देखते हैं न, प्रेम ही उनके लिए सब कुछ है, प्रेम ही परमिश्वर का रूप है, आपके, आप प्रेम से उनको प्रणाम भी करते हैं, दिन में एक बा पत्रम पुस्पम फलम तोयम योमे भक्तिया प्रयच्छती तद हम भक्ति उप्रतम अशनामी प्रियतात्मना हे अर्जुन ऐसे प्रिय भक्त का ऐसे प्रेमी का अर्पन किया हुआ मैं अवश्य स्वीकार करता हूँ उसके प्रेम को देखती हुए तद हम भक्ति उप्रतम भक्ति को निहारती हुए कितने भाव से मुझे इसलिए दुरियोधन का भी निमंतरन आया था दुरियोधन ने राज महलों की छपपन व्यंजन तैयार किये थे कृष्ण के लिए दुरियोधन ने अपनी रॉयल्टी दिखाने के लिए दूतों को भेजा कि जाओ कृष्ण को निमंतरन देखे आओ कि आज दुरियोधन के महलों में तुम्हारा भोजन करना दूत गए जूते पहन के चर मर करते हुए कृष्ण को जहां भी पाया भगवान को बोला कि आज दुरियोदन्य निमंत्रन बेजा है हे बासुदेव कृष्ण आना बुलाया है आपको बुल ठीक है देखा जाएगा देखता हूँ लेकिन थोड़े ही पल के बाद में विदुर जी वान नंगे पाउँ चले आ रहे है उस भावना को ले करके कि प्रभु आज मुझे गरीब के घराना मैं भी आपको थोड़ा कुछ एक टाइम भोजन करवाँ बगवान गए हो हाँ बिदुर तो राज घराने में महलों में धृतराश्ट के दरवार में बहुत उचे ओदे पह थे ले राज घराने से जो भी कुछ मिलता था वो गरीबों में भाट देते थे वो अपने घर में नहीं लाते थे नाजयाने कैसे कैसे भगवान उनका घर चलाता था कि उनके घर में अच्छी तरह अन जल्वी नहीं खाने पी निकलिये तो सबजीत साग था कोई कोई भी साग होगा, साग बनाया होगा था और साग ये अरपन किया सरसों का साग होगा ये पालक आलू बनाये होंगे जो भी था अरपन कर दिया साग था विदुर को साग खायो दुर्योधन को मेवा त्यागे हो साग विदुर घर खायो क्यों? तद हम बक्ति उप्रतं, बक्ति प्रेम था विदुर का, विदुर के हिर्दे में प्रेम था, ऐसा प्रेम प्रभू के साथ आपका उदे होगा, उस दिन आप दूसरों को भी ऐसा प्रेम बराब्याहार करने लगेंगे, यह रहश है, प्रभू के मंदिर में प्रवेश करो, व और भगवान ने जैसे पर्थम इस लोग में कहा कि सत्व गुणी भोजन स्रेष्ट है सत्व गुणी भोजन करो भगवान स्री कृष्ण ने अर्जुन के बिना पूछे ये प्रारंब किया है अर्जुन ने स्रदा के लिए तो पूछा था कि शास्त्रों को नकारते हैं उनके भी इर्दम स्रदा तो होती है तो वो कौन सी स्रदा होती है कृष्ण क्या हो रजोगुणी होती है सत्व गुणी या तमोगुणी अर्जुन ग्यानी मात्मा था अर्जुन जानता है कि सतोगुन क्या है, रजोगुन क्या है, तमोगुन क्या है नहीं पूछ रहा है कृष्ण से हम सब के कल्यान के लिए भगवा ने सरदा का बिसे बतलाया और तुरंट बोला कि बोलने लगे अर्जुन भोजन भी तीन प्रकार का होता है तिर विधो भवती प्रिया और तीन प्रकार के ही मनुश्यों को तीन प्रकार का भोजन पसंद है अपनी अपनी पसंद से सतोगुनी को सतोगुनी भोजन पसंद है रजोगुनी को रजोगुनी भोजन पसंद है तमोगुनी को तमोगुनी भोजन पसंद है क्यों ये तीन व्यक्ति, तीन फैकल्टीज में बट गए, कोई सतोगुनी बना, कोई तमोगुनी बना, कोई रजोगुनी बना, कैसे, जनम तो एक छोटे से बबल से वाती नोगा, लिए निगा, डवलोपमेंट किया पेरेंट्स ने, और सोसाइटी ने, तो इनको इनको एक छड़ गे तमोगुन काला रंग, रजोगुन लाल रंग, और सत गुन सफेद रंग, तो ये तीन व्यक्ति, आल्रेड़ी, सतोगुन रजोगुन तमोगुन में हैं, तो बगवान कहते हैं, सतोगुनियों को सतोगुनी बोजनी पसंद है, क्योंगे उनकी फाउंडेशन सतोगों से ही हुई है और उन्होंने realization किया है अपने जीवन में कि सतोगों नी बोजनी सबसे स्रेष्ट है और शास्त्रों में भी बखान हुआ है स्वेम भगवान ने भी गीता में इसी बात को बोला है दूसरे अनेक धर्मों के जिनको धर्म कहते हैं यानि संप्रदायों के शास्त्रों में भी यही चीज मिलती है देखने को बुद्ध भगवान के किसी सिष्ष ने कहा कि आप अइंसा का नारा लगाते हैं हमिशा सदे अइंसा की बात करते हैं लेकिन यह साख सबजी खाते हैं फल फ्रूट काते हैं इनमें भी तो जीव है और मचली है या कोई बकरी है उनमें भी जीव है तो बेद क्या है एक जीव को खराब करो उसके शरीर को खराब करो तो उधर भी करो या इधर भी करो फरक क्या है बेद क्या है तो बगवान बुद्ध ने तो बहुत इस पश्टता से समझाया कि ये मनुष्य का शरीर है इसको धारन करने के लिए भोजन तो करना पड़ेगा जीवो जीवश जीवनम जैसुगदेव गुस्वामी जी परिक्षित महाराज को उपदेश करते हुए कहते हैं कि जीव ही जीव का भोजन है जीव ही जीव का भोजन है लेकन आप देखो कि इन जीवों में प्राणियों में बहुत से चिडिया ऐसी हैं जो शाका आ रही हैं और बहुत से ऐसी हैं जो मांसा आ रही हैं बहुत से जानवर ऐसे हैं जो बिलकुल शाका आ रही है गाय है, गोड़ा है, उट है, हाती है, बंदर है करगोश है, इरन है, अनेक हो और इनके सामने लाख मांच पड़ा हो, ताजा से ताजा ये सूंगते भी नहीं दूर से निकल जाते है क्यों? क्योंकि इनकी प्रकर्ती शाकारी है इनने जो शरीर प्राप्त किया है, ये शाकारी प्रकर्ती का शरीर है अगर इमान सार करेंगे, तो ये दूशित हो जाएंगे इनके शरीर भी, बुद्धी भी, मन भी और इनश्ट हो जाएंगे, बिक्षिप्त हो जाएंगे, ऐसे ही जानवरों में हैं, सिंग है उसके सामने, उसको रोटी नहीं चाहिए, दाल नहीं चाहिए, उसको मांस चाहिए, क्यों उसका शरीर जो उसने प्राप्त किया, वो ऐसी प्रकरती का प्राप्त किया है, और भगवान का यह सब आरेंजमेंट है, कि जहां पर इरणों के जुंडों, तो उनको बैलेंस ही करने के लिए सिंग है, बाग है, चीते हैं, दूसरे बेडी हैं, बोल्फ, कई कई मांसार कुत्ते हैं, बिल्ली हैं, यह बैलन्स को सही बनाए रखने के लिए और भगवान ने इनको पैदा किया, मनुष्य है, इसको भी जो दात जो हैं, और आत, यह शाकारी की प्रदान की, इसका शरीर शाकारी दिया, लेने इसको बुद्धी सभी प्राणियों में सबसे अधिक भगवान ने बक्सी, तो यह उस बुद्धी का उप्योग करे, यह दुरुप्योग करे, कर सकता है, यह कोई भी जानुर को मार के खा सकता है, पावर है शक्ति है इसके अंदर, और मारने जाने के लिए अब तो बन में जाना ही नहीं पड़ता, गर बैटे रहो बस, इस तो और उस दुकानों के ऊपर सभी प्रकार की जानुर मिल जाते हैं, साप कंचडे भी मिल जाते खाने के लिए, फिर तुम सुवर खाओ, चाहे बिल्ली, कुत्ते खाओ, कुछ भी खाओ, सब आवे लेबन है, तो खाता है, उस हल्दी लगे ने फिटकडी, रंग चोक होई किया है, लिए प्रकर्ती की खिलाप है, प्रकर्ती मनुष्य को शाकाहरी घोसित करती है, साइन्टिष्ट ने भी इस बात को, पूरे विश्व के साइन्टिष्ट ने इस बात को घोसित किया है, कि यह मनुष्य शाकाहरी प्राणी है, फिर हमारे शास्त्र, चाहे कुरान हो या बाइबल हो, लोड जीसस मान स्खाने को मना करते हैं, तो करते हैं, लेनों को माने कौन? कुरान में भी मान स्खाना अलाव नहीं है, लेन माने कौन? फिर गीता, शास्त्र, आयरुवेद, बुद्ध भगवान, बुद्ध भगवान ने तो माविर स्वामी, गुरुनानक देव, कोई भी मान स्खाने को अलाव नहीं करता हैं, लेकिन लोग मानते नहीं हैं, तो अपन गवान ने कहा कि अचिन्त भेदा भेद ये भी जीव है लिए हमको जीने के लिए कुछ खाना पड़ेगा इसलिए हम मनुष्यों का जो सलटेड भोजन है वो वेजिटीरियन है शाकाहरी है अमनी शिश्च को कहा लिए वो ही शिश्च जो है दूसरी दिन जो किसी के दरवाज बिक्षा मांगने गया तो उसने उसके बॉल में मांस का टुकडा डाल दिया कटोरे में तो उसने खाया तो नहीं लेकर आया बुद्ध वगवान के सामने और कहा मुझे तो ये देखो मांस का टुकडा डाल दिया बॉल के अंदर इसका क्या करूं इसको खाऊं या नहीं ख सब मिट्टी से खड़े होते बात तो उसने बड़ी पते की बोली कि मिट्टी से ये गाय बैस बनती हैं मिट्टी से मनुष्य बनते हैं मिट्टी से पेड़ पौदे बनते हैं फल प्रूट आते हैं सबजी आती हैं तो ये सब तो मिट्टी है फरक क्या है और मुझे तो इमां अगर जो जानवर अपने आप ही मर जाए, नेचुरल डैथ हो जाए, उसका मांस खा ले, वो जरूर मिट्टी है डैपिनेट, लेहने किसी का भले आदमी, किसी का घर क्यों बिगाड़ता है, आत्मा को तो तू क्या कोई भी नश्ट नहीं कर सकता, लेहने दूसरों के घरों को क्यों तोड़ता है, इनको भी जीने का हाक है, इनको जीने दे, और ये तेरा भोजन नहीं है, बुद्ध भगवान ने तो इसलिए कहा कि, इतनी तो इसके अंदर अकल होगी, ध्यान मार्ग में है ये, कि मरे हुए जानवर को, जो पोईजिनिस्ट हो जाता है, इसको मैं क्य क्यों खाऊं, जो निच्रल मर गया है, उसका तो पोईजिन हो जाता है, पूरी बोड़ी का, उसको कोई खाता नहीं, तो बुद्ध ने सोचा कि, ऐसे बोलूँगा तो श्याथ ये नहीं खाएगा, समझ जाएगा, लेकिन बुद्ध भगवान की चले जाने के बाद में, औ कि खा सकते हों मरे हुए मांस को, तो ये मरा हुआ है, सब जो खा रहे हम, चाहे मार मार गा रहे हैं, तो अपने अपने तर्क डूंड लेता है आदमी, अपने को उठाने के लिए भी और गिराने के लिए भी, कोई भी धर्म, मांस खाना अलाव नहीं करता, कि मांस मनुष्य का भोजन नहीं है, जीसस ने जो रॉम में, रॉम की जो बड़ी चर्च है, वहां बेडों की बली देते थे, मंदिर के अंदर, चर्च के अंदर, उन्होंने अपने हातों से वो बेड काटने की जो चुरे थे, और तकते थे, वो सब फैंक दिये बार, और बहुत शाउट कि कि डॉन्ट डू दिस बिजनिस बिद माई फादर, ओ भगवान के साथ ये दंदा मत करो, कि ये बली देंगे तो भगवान खुश हो जाएंगे, कलकत्ता काली माता को बली लगती थी, अभी गवर्मेंट ने मना कर दिया, तो बंद है, लिन्वा धेर लग जाते थे हड्डि कि मा को बकरे की बली चाहिए, मुर्गे की बली चाहिए, खाते पंडित पुझारी है, मा तो दुर्गा तुमा नहीं खाते है, काली चाली सामें इलाइना आते हैं अंत में, माला और फल फूल चड़ाए, मांस खुन से नहीं छुआए, सब की हम समान मैतारी, काहे कोई बकर को मारी हम सब की माता हैं हमारे सामने क्यों तुम्हें बक्रे और मुर्गे लाला के मारते काटते हो कलकत्ता गॉर्मेंट ने जो है वो बक्रा बली बंद कर दी वहाँ पर अभी लड़ू बता से का बहुत लगता है फिर भी मैंने सुना था पुजारी से पूछा तो कहने लगे कि साल में एक बार बक्रा कटता है दश्यरे के दिन एक बक्रा वो अभी रख लिया है निसानी बना करके कि कभी आब बक्री करते थे कोई भी धर्म, कोई भी शास्त्र आपको पत भरस्ट करता नहीं बलकि सच्चे पत के दर्षन कराते हैं शास्त्र जिस पत से आप परमिश्वर को प्राप्त कर लें वो मार्क दिखलाते हैं, मार्स खाना थोड़ी से कलाते हैं या शराब पीना, या जुवा कहलना या आवेद इस्त्री बैशा बरती करना, नहीं आपको लिफ्ट अप करते हैं शास्त्र, उठाते हैं आपको पवितरता प्रदान करते हैं सतोगुनी भोजन को स्रेश्ट खा बगवान ने बगवान ने कहा कि अरजुनी ये तीन प्रकार के मनुष्य होते हैं सतोगुनी, जिन्होंने अपनी शरीर को सतोगुन भोजन खिला से डवलप किया है उनका पूरा शरीर सत्योगुण में है फिर उनके विचार, बुद्धी, भावना शत्योगुण में होती है लिए जिन्हों ने अपनी शरीरों को रजोगुण भोजन खिला-खिला के डौलप किया है उनके विचार, बुद्धी, मन रजोगुण ही होते है